हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे national international current affairs 2023 part one के बारे में। जैसा कि दोस्तों आपको पता है कि आजकल आपके जो भी एग्जाम्स हो रहे हैं, भले वो यूके पीएससी करवाता हो या यूके ट्रिपल एस सी करवाता हो, सभी एग्जाम्स में current affairs दोस्तों बहुत ज़्यादा प्रश्न पूछे जा रहे हैं। अभी हाल ही में पटवारी लेखपाल का एग्जाम पेपर हुआ था, उसमें उत्तराखंड के भी और जीएस के भी दोस्तों कई सारे current affairs के क्वेश्चन पूछे गए थे। लगभग लगभग पंद्रह से सोलह क्वेश्चन थे जो कि current affairs से पूछे गए थे, जिसमें सात से आठ राष्ट्रीय स्तर पर और सात से आठ दोस्तों उत्तराखंड स्तर पर थे। और जैसा कि आपको पता है कि उत्तराखंड के current affairs तो दोस्तों मैं आपको हर महीने करवा देता हूँ। मंथली current affairs आप हमारी उत्तराखंड की प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हैं। और आपके जितने भी दोस्तों current affairs के क्वेश्चन आए हुए थे ना उत्तराखंड में या फिर जीएस में, जितने मैंने अभी तक वीडियो बना रखे हैं, अगर आपने वो देखे हुए हैं तो आपको सारे प्रश्न वहाँ पर मिल जाएंगे। इससे पहले National_International_Current_Affairs वाली सीरीज में 2022 में मैं आपको दोस्तों सेवन पार्ट करवा चुका हूँ। इन सात पार्टों में दोस्तों मैंने आपको 730 के आसपास क्वेश्चंस करवाए हुए हैं जो कि current affairs के हैं। अगर आपने वो वीडियोज़ नहीं देखी हुई हैं तो उन्हें जरूर देख लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि current affairs एक साल पहले तक का पूछा जा रहा है। और आज ये हमारी जो National_International_Current_Affairs 2023 का दोस्तों पार्ट वन है, जिसमें हम जनवरी माह के और दिसंबर माह के कुछ महत्वपूर्ण current affairs के बारे में बात करेंगे जो कि आपके आगामी एग्जाम्स के लिए दोस्तों महत्वपूर्ण हो सकते हैं। और अगर आपने इससे पहले की वीडियोस नहीं देखी हुई हैं तो आप उन्हें दोस्तों जरूर देख लें, खासकर उत्तराखंड के current affairs वाली वीडियोस दोस्तों आप जरूर देख लें, क्योंकि आपने जो एग्जाम पेपर देखा होगा तो उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस दोस्तों आपके दिए गए हैं। ठीक है, आगामी समय में दोस्तों आपका कनिष्ठ सहायक का एग्जाम पेपर होना है, फॉरेस्ट गार्ड का एग्जाम पेपर होना है, SI का एग्जाम पेपर होना है, बंदी रक्षक का होना है, VDO VPDO और सचिवालय सुरक्षाकर्मी, ये एग्जाम पेपर भी दोस्तों आप लोगों के होने हैं। तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये वीडियोस दोस्तों बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली हैं। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों वीडियो को। वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ में वीडियो को जरूर शेयर करें। और दोस्तों अभी तक आपने हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया हुआ है तो प्ले स्टोर से हमारी application Uttarakhand GK very easy tricks को जरूर डाउनलोड करें। आज का हमारा पहला प्रश्न है दोस्तों, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने सामाजिक उन्नति सूचकांक S P I 2022 में सर्वोच्च अंक प्राप्त किए हैं? तो दोस्तों पुडुचेरी जो हमारा केंद्र शासित प्रदेश है उसने सामाजिक उन्नति सूचकांक एस पी एल या एस पी आई 2022 में दोस्तों क्या हुआ है, सर्वोच्च अंक प्राप्त किए हैं। और सबसे अंतिम जो सबसे कम अंक किस राज्य ने प्राप्त किए हैं वो किए हैं दोस्तों किसने, झारखंड ने। अच्छा और महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पटवारी के एग्जाम पेपर में पूछा भी जा चुका है। अगला प्रश्न है दोस्तों, सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ है? ठीक है, तो जो सत्रहवां प्रवासी भारतीय जो हमारा दिवस है, देखिए प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है, 9 जनवरी को दोस्तों मनाया जाता है। 9 जनवरी 1915 को जब महात्मा गांधी जी वापस आए थे भारत में, उस दिन की स्मृति में दोस्तों यह दिवस मनाया जाता है। और ये जो भारतीय दिवस प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन है, इसका आयोजन दोस्तों कहाँ पे किया गया है? इंदौर में किया गया है। कहाँ किया गया है? इंदौर में किया गया है। अब दोस्तों इससे महत्वपूर्ण प्रश्न इसमें यह भी है कि इंदौर या फिर आपसे मध्य प्रदेश पूछा जाता है कि किस राज्य में, जैसे प्रश्न इस प्रकार से भी पूछा जाता है कि सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन का आयोजन किस राज्य में किया गया है, तो मध्य प्रदेश के दोस्तों इंदौर में किया गया है। और इसमें दोस्तों दो मुख्य अतिथि हमारे थे, कौन कौन से? एक तो थे दोस्तों गुयाना के राष्ट्रपति या जो गुयाना हमारा गणराज्य है उसके राष्ट्रपति मोहम्मद इरफान अली, और दूसरे थे सूरीनाम गणराज्य के राष्ट्रपति चंद्रिका प्रसाद संतोखी। ये दोस्तों इसमें मुख्य अतिथि थे। तो प्रश्न इस प्रकार से पूछा जाता है कि सत्रहवें प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन जो कि इंदौर में आयोजित हुआ था उसके मुख्य अतिथि कौन थे? तो मोहम्मद इरफान अली जो कि गुयाना गणराज्य के राष्ट्रपति हैं, और दूसरे सूरीनाम गणराज्य के राष्ट्रपति चंद्रिका प्रसाद संतोखी जी। अगला प्रश्न दोस्तों, नाटू नाटू गाने को किस अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो गोल्डन ग्लोब अवार्ड से दोस्तों इस नाटू नाटू गाने को सम्मानित किया गया है, जो कि आर आर मूवी का है दोस्तों, और एन एन किरमानी के द्वारा यह गाना कंपोज किया गया था। और इस आर आर मूवी के डायरेक्टर कौन है? वो हैं राजा मौली जी। ठीक है, तो अच्छा प्रश्न है दोस्तों ये, क्योंकि आर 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 मूवी अभी प्रचलन में है तो एग्जाम में पूछा जा सकता है यहाँ से प्रश्न। अगला प्रश्न है, छब्बीसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया है? तो छब्बीसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन दोस्तों प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा कहाँ किया गया है? कर्नाटक के हुबली में दोस्तों इसका आयोजन किया गया। किसका? छब्बीसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव। ठीक है, और राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? बारह जनवरी को दोस्तों मनाया जाता है। ठीक है, याद रखना है आपको। अगला प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने जाति सर्वेक्षण को शुरू किया है? तो बिहार राज्य सरकार ने जाति सर्वेक्षण को शुरू किया है। अगला प्रश्न है, भारत का पहला पूरी तरह से डिजिटल बैंकिंग वाला राज्य कौन बन गया है? तो केरल दोस्तों बन गया है। अगला और महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि भारत की पहली महिला फाइटर कौन है जिन्हें विदेश में युद्ध अभ्यास के लिए चुना गया है? ठीक है, तो अवनी चतुर्वेदी। कौन दोस्तों? अवनी चतुर्वेदी भारत की पहली महिला फाइटर हैं जिन्हें विदेश में युद्धाभ्यास के लिए चुना गया है। महत्वपूर्ण दोस्तों ये प्रश्न है और एग्जाम में भी आपसे पूछा जा सकता है। अवनी चतुर्वेदी का नाम आपको याद रखना है। ठीक है, और ये इन्हें दोस्तों कहाँ पर युद्धाभ्यास के लिए चुना गया है, ये भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न आपसे पूछा जाता है। तो मेनली ये हमारा लड़ाकू पायलटों में से एक मानी जाती हैं। ठीक है, और इन्हें अभी हाल ही में दोस्तों एक बार आप लोग देख लीजिएगा। ठीक है, मतलब जापान, जापान में जो आपका युद्धाभ्यास है उसके लिए इन्हें भेजा गया है। ठीक है, तो याद रखना है अवनी चतुर्वेदी कहाँ? जापान। और युद्धाभ्यास का नाम क्या है? वीर गार्जियन। वीर गार्जियन युद्धाभ्यास जो है, वीर गार्जियन युद्धाभ्यास दोस्तों जो कि 2023 में आयोजित होने वाला है। ठीक है, भारत और जापान के बीच में ये होता है। तो इसी के लिए दोस्तों अवनी चतुर्वेदी को कहाँ विदेश में युद्धाभ्यास के लिए भेजा गया और ये भारत की महिला फाइल पहली महिला फाइटर है। तो यहाँ से प्रश्न ये भी इंपॉर्टेंट बन जाता है कि वीर गार्जियन युद्धाभ्यास 2023 का आयोजन कहाँ किया जा रहा है दोस्तों? तो ये कहाँ किया जा रहा है? जापान में किया जा रहा है। ठीक है, और भारत की तरफ से कौन महिला पायलट है इसमें? वो है अवनी चतुर्वेदी। ये महत्वपूर्ण है क्योंकि ये भारत की पहली महिला फाइटर है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत ने किस देश में लिथियम और तांबे की खदानों की खोज की है? तो भारत ने दोस्तों अर्जेंटीना में लिथियम और तांबे की खदानों की खोज की है। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, 1 अप्रैल 2023 से पेट्रोल में कितना प्रतिशत एथेनॉल मिलाया जाएगा? तो 1 अप्रैल 2023 से दोस्तों पेट्रोल में 20% एथेनॉल मिलाया जाएगा, ठीक है। और ये एथेनॉल क्यों मिलाया जा रहा है दोस्तों? जो आपका, जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन है या जो हार्मफुल गैसेज है दोस्तों, उनके इफेक्ट को कम करने के लिए पेट्रोल में 20% एथेनॉल मिलाया जा रहा है। अगला प्रश्न है, विश्व स्तर पर दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा ऑटो बाजार कौन सा देश बन गया दोस्तों? तो विश्व स्तर पर दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा ऑटो बाजार देश बन गया है भारत, ठीक है। पहले स्थान पर कौन है? चीन। और तीसरा कौन सा बन गया है दोस्तों? आप भारत बन गया है जापान को पछाड़कर। महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है, ब्रिटिश भारतीय सेना का नया स्मारक किस देश में बनाया जाएगा? तो ब्रिटिश भारतीय सेना का नया स्मारक स्कॉटलैंड में बनाया जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, 2022 में पद्मश्री से कितने लोगों को सम्मानित किया गया है? या दोस्तों प्रश्न इस प्रकार से बन सकता है कि 2022 में पद्म पुरस्कारों से कितने लोगों को सम्मानित किया गया अभी तक? तो 106 लोगों को दोस्तों सम्मानित किया गया है। और इन पद्म पुरस्कारों की जो शुरुआत हुई थी कब से हुई थी? उन्नीस सौ चौवन से हुई थी। भले ही हम पद्मश्री की बात करें, पद्म भूषण की बात करें या पद्म विभूषण की बात करें, ठीक है। तो अब प्रश्न ये है कि 2022 में कितने लोगों को पद्म पुरस्कारों से सम्मानित किया गया था? 106 लोगों को दोस्तों पद्म पुरस्कारों से सम्मानित किया गया था, जिसमें दोस्तों इक्यानवे लोगों को पद्मश्री सम्मान दिया गया था, छह लोगों को पद्म विभूषण सम्मान दिया गया था और नौ लोगों को दोस्तों आपका क्या पद्म भूषण सम्मान से सम्मानित किया गया था। अभी तक दोस्तों भारत रत्न की घोषणा नहीं हुई है, लेकिन जो ये पद्म पुरस्कार है कुल 106 लोगों को दिए गए, जिसमें पद्मश्री इक्यानवे लोगों को, पद्म भूषण आपका नौ लोगों को और पद्म विभूषण से छह लोगों को सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न है, किस देश ने मधुमक्खियों के लिए दुनिया के पहले टीके के उपयोग को मंजूरी दे दी है? तो अमेरिका देश ने मधुमक्खियों के लिए दुनिया के पहले टीके के उपयोग को मंजूरी दे दी है। अगला प्रश्न है, वरिष्ठ नागरिकों की देखभाल हेतु अटल वयो अभ्युदय योजना ए वी ए वाई किस मंत्रालय द्वारा शुरू की जा रही है? तो सामाजिक न्याय और अधिकारिता विभाग मंत्रालय के द्वारा दोस्तों यह अटल वयो अभ्युदय योजना ए वी ए वाई दोस्तों शुरू की जा रही है। बजट में भी दोस्तों इसका जिक्र किया गया था अटल वयो अभ्युदय योजना का, ठीक है। और यह अटल वयो अभ्युदय योजना दोस्तों किसके लिए शुरू की जा रही है? वरिष्ठ नागरिकों के लिए या बुजुर्ग जो हमारे नागरिक हो जाते हैं या बुजुर्ग लोगों के लिए, उनकी देखभाल के लिए दोस्तों यह अटल वयो अभ्युदय योजना शुरू की जाएगी सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा। महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों अटल वयो अभ्युदय योजना। अगला प्रश्न है, असम वैभव पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? तो डॉक्टर तपन सेकिया को दोस्तों असम वैभव पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। असम गवर्नमेंट के द्वारा यह सम्मान दिया जाता है। अगला प्रश्न है, आरटीआई जवाबदेही में सबसे खराब प्रदर्शन करने वाला राज्य कौन सा है? तो आरटीआई जवाबदेही में सबसे खराब प्रदर्शन करने वाला राज्य है दोस्तों क्या? तमिलनाडु, ठीक है, तमिलनाडु, ठीक है, राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट 2005। अगला प्रश्न है, भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो किस शहर में चालू की जाएगी? तो कोलकाता में भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो चालू की जाएगी, ठीक है। अगला प्रश्न है, ऑरेंज फेस्टिवल 2023 के तीसरे संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ऑरेंज फेस्टिवल 2023 के तीसरे संस्करण का आयोजन दोस्तों कहाँ पे किया गया है? कोहिमा में किया गया है। कहाँ पे किया गया है? कोहिमा में किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा कि केंद्र सरकार द्वारा You win portal किस उद्देश्य हेतु लॉन्च किया गया है? तो जो you win portal है दोस्तों, यह केंद्र सरकार द्वारा गर्भवती महिलाओं के पंजीकरण कराने, उनके प्रसव का रिकॉर्ड रखने तथा गर्भवती महिलाओं के टीकाकरण का डिजिटल रिकॉर्ड करने के लिए दोस्तों you win portal launch किया है केंद्र सरकार ने। तो you win portal का संबंध किससे है, यह प्रश्न अगर पूछा जाता है तो गर्भवती महिलाओं से इनका संबंध है, उनके पंजीकरण से, उनके टीकाकरण से और उनके प्रसव के रिकॉर्ड रखने से। अगला प्रश्न है महत्वपूर्ण है भी कि सत्ताईस से इक्कीस इकतीस जनवरी दो हज़ार तेईस तक राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस का आयोजन कहाँ किया गया है? तो राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस दोस्तों इसका आयोजन किया गया कहाँ? अहमदाबाद के गुजरात में। कहाँ? अहमदाबाद के गुजरात में दोस्तों। अच्छा प्रश्न है, राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस, ठीक है, राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है? अहमदाबाद के गुजरात में किया गया है। और यह प्रश्न दोस्तों आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। और कब से कब तक इसका आयोजन दोस्तों किया गया है? तो इसका आयोजन किया गया है सत्ताईस से लेकर इकतीस जनवरी 2023 के मध्य में। और दोस्तों जो ये बाल विज्ञान कांग्रेस का आयोजन हुआ है ना, ये तीसवां तीसवां है, ठीक है, तीसवां राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस, तीसवां राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस कर लीजिएगा आप इसे, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करते हैं, आईसीसी द्वारा हाल ही में वर्ष 2022 के लिए सर्वश्रेष्ठ टी ट्वेंटी पुरुष क्रिकेटर किसे चुना गया है? तो सूर्य कुमार यादव को वर्ष 2022 के लिए सर्वश्रेष्ठ पुरुष टी ट्वेंटी क्रिकेटर चुना गया है, ठीक है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी द्वारा उद्यान उत्सव 2023 का प्रारंभ कहाँ किया गया है? तो नई दिल्ली में दोस्तों उद्यान उत्सव 2023 की शुरुआत की गई है राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा। अगला प्रश्न है, ऑस्ट्रेलियन ओपन पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो ऑस्ट्रेलियन ओपन जो पुरुष एकल का खिताब है दोस्तों यह किसने जीता है? यह नोवाक जोकोविच के द्वारा जीता गया है। अगला प्रश्न है, हाल ही में दक्षिण अफ्रीका में आयोजित अंडर 19 महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2023 की विजेता टीम कौन सी है? दोस्तों भारत ने अभी हाल ही में दक्षिण अफ्रीका में आयोजित अंडर 19 टी ट्वेंटी विश्व कप 2023 जीत लिया है, ठीक है। अंडर 19 महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2023 किसको हराकर? इंग्लैंड को हराकर। अगला प्रश्न है, हाल ही में आयोजित पंद्रहवें हॉकी विश्व कप 2023 की विजेता टीम कौन सी है दोस्तों? तो जो ये पंद्रहवां हॉकी विश्व कप है दोस्तों यह भारत में आयोजित हुआ था और भारत के उड़ीसा में दोस्तों इस हॉकी विश्व कप का आयोजन किया गया था, जिसमें विजेता टीम कौन रही थी? जर्मनी। और उपविजेता कौन रही थी? बेल्जियम रही थी। तो पंद्रहवें हॉकी विश्व कप 2023 की विजेता टीम कौन सी है? जर्मनी। और किसको हरा के विजेता बनी थी? उपविजेता कौन थी? बेल्जियम थी। और जो ये पंद्रहवां हॉकी विश्व कप इसका आयोजन भारत में हुआ था, भारत के उड़ीसा में। अगला प्रश्न है, हाल ही में न्यायाधीशों के एक पैनल द्वारा गणतंत्र दिवस परेड में सर्वश्रेष्ठ झांकी किसे घोषित किया गया है? तो उत्तराखंड राज्य की झांकी को दोस्तों सर्वश्रेष्ठ झांकी घोषित किया गया है और मानसखंड इस झांकी का दोस्तों टाइटल नेम था, जो कि मैं आपको उत्तराखंड के current affairs में भी करा चुका हूँ। अगला प्रश्न है, भारत का पहला ग्रीन हाइड्रोजन जो ब्लेंडिंग प्रोजेक्ट है यह किसने शुरू किया है? तो पहला ग्रीन हाइड्रोजन ब्लेंडिंग प्रोजेक्ट दोस्तों एनटीपीसी, ठीक है, नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन के द्वारा शुरू किया गया है। अगला प्रश्न है, भारत के किस चुनाव आयोग ने, मतलब भारत के चुनाव आयोग ने किस राज्य में मिशन 929 को शुरू किया है? तो त्रिपुरा राज्य में चुनाव आयोग के द्वारा मिशन नाइन टू नाइन को शुरू किया गया है। अगला प्रश्न है, भारत ने किस देश के विरुद्ध एक दिवसीय क्रिकेट में या एक दिवसीय क्रिकेट के इतिहास में अब तक की सबसे बड़ी जीत हासिल की है? तो श्रीलंका के खिलाफ दोस्तों भारत ने एक दिवसीय क्रिकेट में अब तक की सबसे बड़ी जीत हासिल की है। अगला प्रश्न है, जलीकट्टू त्यौहार जिसे मट्टू पोंगल भी कहते हैं कहाँ शुरू किया गया है? तो ये जलीकट्टू त्यौहार कहाँ का प्रसिद्ध त्यौहार है दोस्तों? तमिलनाडु का, ठीक है, जिसे मट्टू पोंगल त्यौहार भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में भारत की रैंक क्या है दोस्तों? 85 भारत की रैंक है। अगला प्रश्न है, केंद्र सरकार ने किसे आतंकी संगठन घोषित किया है? तो द रेजिडेंस फ्रंट को दोस्तों केंद्र सरकार के द्वारा एक आतंकी संगठन घोषित किया गया है। अगला प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है, भारत का पहला संविधान साक्षर जिला कौन सा बना है? तो केरल का दोस्तों कोल्लम जिला जो है वह भारत का पहला संविधान साक्षर जिला बना है। अगला प्रश्न है, छब्बीसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन दोस्तों कर्नाटक के हुगली में किया गया है, जिसकी थीम क्या थी? तो इसकी थीम थी दोस्तों विकसित युवा विकसित दिवस। तो छब्बीसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव की थीम क्या है? विकसित युवा विकसित दिवस है और यह राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? बारह जनवरी को मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, महत्वपूर्ण है, भारत का सबसे बड़ा छात्र संचालित महोत्सव सारंग 2023 का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो आईआईटी मद्रास में दोस्तों भारत के सबसे बड़े सात छात्र संचालित महोत्सव सारंग 2023 का आयोजन किया जा रहा है। अगला प्रश्न है, महाराष्ट्र सरकार द्वारा पहला डॉक्टर पतंगराव कदम पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया? तो महाराष्ट्र सरकार के द्वारा पहले डॉक्टर पतंगराव कदम पुरस्कार 2023 से अदार पूनावाला को सम्मानित किया गया है, ठीक है। और सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा जो कोविशील्ड वैक्सीन बनाई गई थी, तो वैक्सीन को बनाने में इनका बहुत योगदान था दोस्तों, इसी कारण डॉक्टर पतंगराव कदम पुरस्कार 2023 से अदार पूनावाला को सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न है, नीली अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने के लिए पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय द्वारा कौन सा मिशन शुरू किया गया है? तो समुद्र ज्ञान मिशन या समुद्र यान मिशन दोस्तों नीली अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने के लिए पृथ्वी विज्ञान कांग्रेस मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है, ठीक है। याद रखना है दोस्तों आपको ये प्रश्न कि नीली अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने के लिए पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय द्वारा कौन सा मिशन शुरू हुआ है? समुद्रयान मिशन। अगला प्रश्न है, इकहत्तरवें मिस यूनिवर्स 2022 का खिताब किसने जीता है? तो आर ब्रोनी गैब्रियल जो कि अमेरिका की हैं, इनके द्वारा इकहत्तरवें मिस यूनिवर्स 2022 का खिताब जीता गया। सत्तरवें मिस यूनिवर्स का खिताब किसने जीता था? हरनाज संधू ने जीता था, जो कि भारत की थी। अगला प्रश्न है, केंद्र सरकार द्वारा ऑनलाइन गिविंग के पहले उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना कहाँ की जाएगी? तो केंद्र सरकार द्वारा ऑनलाइन गिविंग के पहले उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना दोस्तों मेघालय के शिलोंग में की जाएगी, ठीक है। तो महत्वपूर्ण है, ऑनलाइन गिविंग के पहले उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना मेघालय शिलोंग। संविधान साक्षरता अभियान प्रारंभ करने वाला राज्य कौन सा है दोस्तों? तो संविधान साक्षरता प्रारंभ अभियान प्रारंभ करने वाला राज्य है कौन सा? केरल। अगला हमारा प्रश्न है, पीयूष गोयल जी द्वारा स्टार्टअप मेंटरशिप के लिए किस पोर्टल को लॉन्च किया गया है? तो मार्ग पोर्टल को लॉन्च किया गया है। तो प्रश्न बन सकता है कि केंद्र सरकार के द्वारा स्टार्टअप मेंटरशिप के लिए किस पोर्टल को लॉन्च किया गया? मार्ग पोर्टल। या मार्ग पोर्टल का संबंध किससे है? स्टार्टअप मेंटरशिप के लिए है। अगला प्रश्न है, विश्व आर्थिक मंच W E F world economic forum की तिरपनवीं बैठक का आयोजन कहाँ किया गया है? तो इसकी तिरपनवीं बैठक का आयोजन दोस्तों कहाँ किया गया? स्विट्जरलैंड के दावोस में किया गया है, ठीक है। विश्व आर्थिक मंच की तिरपनवीं बैठक का आयोजन, ठीक है। और एक प्रश्न दोस्तों जो एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है वो है ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स कौन जारी करता है? तो डब्ल्यू ई एफ, ठीक है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम यानी कि विश्व आर्थिक मंच के द्वारा ही यह ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स जारी की जाती है। अगला प्रश्न है राइट टू साइड विजन के उद्देश्य से अंधता नियंत्रण पॉलिसी लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन से बन गया है? तो राइट टू साइड विजन के उद्देश्य से अंधता नियंत्रण पॉलिसी लागू करने वाला देश का पहला राज्य बन गया कौन? राजस्थान, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है आठवीं वैज्ञानिका विज्ञान साहित्य महोत्सव 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो आठवीं वैज्ञानिका विज्ञान साहित्य महोत्सव 2023 का आयोजन दोस्तों कहाँ? भोपाल में किया गया है। अगला हमारा प्रश्न है यूनेस्को द्वारा अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस जो कि आपका दोस्तों 24 जनवरी को मनाया जाता है, ठीक है। और 24 जनवरी 2023 की थीम किस देश की महिलाओं को समर्पित करने की घोषणा की गई है? तो यूनेस्को के द्वारा दोस्तों जो अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस 2023 है इसकी थीम को अफगानिस्तान देश की महिलाओं को समर्पित करने की घोषणा की गई है, ठीक है। 24 जनवरी को यह अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है। और भारत में दोस्तों जो हमारा राष्ट्रीय मतदाता दिवस है वह कब मनाया जाता है? वह भी 24 जनवरी को ही मनाया जाता है। अगला प्रश्न है कि भारतीय डाक विभाग द्वारा समुद्र मार्ग से पार्सल और डाक पहुंचाने की तरंग मेल सेवा कहां शुरू की गई है? तो गुजरात से महाराष्ट्र तक दोस्तों भारतीय डाक विभाग द्वारा समुद्र मार्ग से पार्सल और डाक पहुंचाने की तरंग मेल सेवा दोस्तों क्या की गई है? शुरू की गई है, ठीक है। और हाँ सॉरी, राष्ट्रीय मतदाता दिवस दोस्तों 25 जनवरी है, ठीक है, मैंने शायद 24 बोल दिया, वह क्या है? 25 जनवरी है, ठीक है। राष्ट्रीय बालिका दिवस दोस्तों मनाया जाता है कब? 24 जनवरी को, ठीक है, राष्ट्रीय बालिका दिवस, ठीक है। और जो हमारा अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस है ये भी दोस्तों क्या 24 जनवरी को ही मनाया जाता है। अगले प्रश्न की बात करते हैं जो कि मैंने आपको करा दिया, समुद्र मार्ग से पार्सल और डाक पहुंचाने की तरंग मेल सेवा किसने शुरू की है? तो ये दोस्तों शुरू की है आपका गुजरात से महाराष्ट्र तक। अगला प्रश्न है ग्लोबल फायर पावर रिपोर्ट 2023 के अनुसार भारत की सैन्य शक्ति को वैश्विक स्तर पर कौन सी रैंक प्राप्त हुई है? तो ग्लोबल फायर पावर रिपोर्ट 2023 के अनुसार दोस्तों भारत की सैन्य शक्ति को वैश्विक स्तर पर चौथी रैंक प्राप्त हुई है। क्या? चौथी रैंक दोस्तों प्राप्त हुई है। और पहली रैंक किसको प्राप्त हुई है? अमेरिका को। अगला प्रश्न है क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स में भारत की रैंक कौन सी? आठवीं है। अगला प्रश्न है स्कूल ऑफ एमिनेंस प्रोजेक्ट को किस राज्य सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है? तो पंजाब राज्य सरकार के द्वारा स्कूल ऑफ एमिनेंस प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया है। शिक्षा के विकास के लिए दोस्तों यह आपका पंजाब सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। अगला प्रश्न है ICC men's cricketer of the year 2022 किसे चुना गया है? बाबर आजम को चुना गया है। अगला प्रश्न है, ये बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों कि हाल ही में विश्व आर्थिक मंच द्वारा किस भारतीय शहर में चौथी औद्योगिक क्रांति का अठारहवां वैश्विक केंद्र स्थापित करने का समझौता किया गया है, या चौथी औद्योगिक क्रांति का अठारहवें वैश्विक केंद्र को स्थापित करने का समझौता किया गया है? तो हैदराबाद में दोस्तों विश्व आर्थिक मंच द्वारा चौथी औद्योगिक क्रांति के अठारहवें वैश्विक केंद्र के रूप में स्थापित करने का समझौता किया गया है, ठीक है। कहाँ पे? हैदराबाद में। अगला प्रश्न है, शंघाई सहयोग संगठन के वर्ष 2023 के शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता किसके द्वारा की जा रही है? तो शंघाई सहयोग संगठन के वर्ष 2023 के शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता दोस्तों भारत के द्वारा की जा रही है, ठीक है। और जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता भी भारत के द्वारा की जा रही है 2023 में। अगला प्रश्न है, हाल ही में भारतीय सेना द्वारा किस देश के साथ पहला संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास साइक्लोन फर्स्ट आयोजित किया जा रहा है? तो मिस्र के साथ में दोस्तों, अभी आपको बताया कि मिस्र के जो हमारे राष्ट्रपति थे गणतंत्र दिवस पर भी आए हुए थे, ठीक है। तो उसी से संबंधित ये प्रश्न है दोस्तों कि मिस्र के साथ में ही संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास साइक्लोन फर्स्ट दोस्तों आयोजित कराया जा रहा है, ठीक है। और अभी जैसे कि ये प्रश्न दोस्तों एग्जाम में ही पूछा जा चुका था कि गणतंत्र दिवस 2023 के मुख्य अतिथि कौन थे? तो अब्देल फतेह अल सीसी थे, ठीक है, जो कि मिस्र के राष्ट्रपति थे। और ये दोस्तों जो हमारा साइक्लोन फर्स्ट अभ्यास है, संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास, यह आयोजित कहाँ कराया जाता है? राजस्थान में दोस्तों यह आयोजित करवाया जा रहा है, ठीक है, मतलब हो गया अब तो। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मेला फितूर 2023 F I T U R 2023 के तैंतालीसवें संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया है? तो स्पेन के मैड्रिड में अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मेला फितूर 2023 के तैंतालीसवें संस्करण का आयोजन किया गया है। अगला प्रश्न है, A S E R report का उद्देश्य किस किससे है? तो शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार करने से संबंधित है A S E R report. अगला प्रश्न है, किस मंत्रालय के द्वारा प्रज्वला चैलेंज लॉन्च किया गया है? ठीक है, तो प्रज्वला चैलेंज दोस्तों ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है, ठीक है। ब्राजील के नए राष्ट्रपति कौन बन गए हैं? तो लूला डी सिल्वा बन गए हैं। अगला प्रश्न महत्वपूर्ण है, प्रथम K R Gauri Amma national award 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? तो डॉक्टर एलिडा ग्वेस को दोस्तों प्रथम K R Gauri Amma national award 2022 से सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न ये भी महत्वपूर्ण है, देश में पहली बार द नीलगिरी तहर परियोजना किस राज्य द्वारा शुरू की गई है? तो द नीलगिरी तहर परियोजना दोस्तों तमिलनाडु राज्य सरकार के द्वारा शुरू की गई है, ठीक है। अगला प्रश्न है, 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन कहाँ किया गया है? तो 108वीं दोस्तों जो हमारा भारतीय विज्ञान कांग्रेस है, इसका जो आयोजन है दोस्तों यह नागपुर में किया गया है, ठीक है। और ये जो 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस है, इसकी थीम क्या है? महिला सशक्तिकरण के साथ सतत विकास के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी। तो याद रखना है दोस्तों आपको, जो आपका 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस है दोस्तों, इसका आयोजन कहाँ किया गया है? तो इसका आयोजन दोस्तों किया गया है नागपुर में। कहाँ पे किया गया है? नागपुर में किया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा दोस्तों इसका आयोजन किया गया था, ठीक है। बहुत महत्वपूर्ण दोस्तों ये आपका प्रश्न है और इसकी थीम भी आपको याद रखनी है। थीम है दोस्तों इसकी महिला सशक्तिकरण के साथ सतत विकास के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी। महत्वपूर्ण है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगले प्रश्न की बात करते हैं, यूरोपीय संघ की मुद्रा यूरो को किस देश ने अपनाया हाल ही में? तो क्रोएशिया ने दोस्तों यूरोपीय संघ की मुद्रा यूरो को अभी हाल ही में अपनाया है, ठीक है। और ये बीसवां देश बन गया है यूरोपीय संघ का जिसने अपनी मुद्रा यूरो को दोस्तों बनाया है। अगले प्रश्न की बात करते हैं, हाल ही में किस महिला अधिकारी को दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन में पहली बार तैनात किया गया है? ये भी दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो हाल ही में शिवा चौहान जो महिला अधिकारी है, इन्हें दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन में पहली बार तैनात किया गया है। ठीक है, किसे? शिवा चौहान, याद रखना है आपको। अगले प्रश्न की बात करते हैं, अठारहवीं राष्ट्रीय स्काउट और गाइड जुम्बरी का उद्घाटन कहाँ किया गया है? राजस्थान में किया गया है। अगला प्रश्न है, एनटीपीसी द्वारा पहली हरित हाइड्रोजन मिश्रण परियोजना को कहाँ प्रारंभ किया गया? महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन है। तो एनटीपीसी के द्वारा दोस्तों पहली हरित हाइड्रोजन मिश्रण परियोजना का जो प्रारंभ है यह सूरत गुजरात में किया गया है। अगला प्रश्न है, स्मार्ट कार्यक्रम का उद्देश्य क्या है? तो आयुर्वेद में वैज्ञानिक अनुसंधान को बढ़ाना स्मार्ट कार्यक्रम का उद्देश्य है, आयुर्वेद में वैज्ञानिक अनुसंधान को बढ़ाना। अगला प्रश्न है, हाइड्रोजन संचालित ट्रेन शुरू करने वाला एशिया का पहला देश कौन सा है दोस्तों? तो इसमें दो क्वेश्चन है, देखिए, हाइड्रोजन ट्रेन संचालित करने वाला दुनिया का पहला देश या विश्व का पहला देश कौन सा था दोस्तों? जर्मनी था, ठीक है। और एशिया का सबसे पहला देश कौन सा बन गया? वो बन गया है चीन, ठीक है। एशिया महाद्वीप का सबसे पहला देश बन गया चीन, और विश्व का पहला देश पूछेगा तो जर्मनी, ठीक है। और वहीं विश्व का दूसरा देश पूछेगा तो वह है चीन। अगला प्रश्न है, विश्व का पहला ताड़ पत्ते पहला ताड़ के पत्ते की पांडुलिपि संग्रहालय कहाँ शुरू किया गया है? तो पहला ताड़ के पत्ते का पांडुलिपि संग्रहालय दोस्तों इसका उद्घाटन किया गया कहाँ पे? केरल में। अगला प्रश्न है, प्रवासी भारतीय दिवस के सत्रहवें संस्करण का आगाज कहाँ हुआ है? तो मध्य प्रदेश के इंदौर में हुआ है, और यह कब मनाया जाता है? नौ जनवरी को दोस्तों यह मनाया जाता है प्रवासी भारतीय दिवस। अगला प्रश्न है, हाल ही में चर्चा में रहा जैन समुदाय का पवित्र स्थल सम्मेद शिखर कहाँ स्थित है? तो ये झारखंड में स्थित है। अगला प्रश्न है, किस मंत्रालय द्वारा स्टार्टअप इंडिया इनोवेशन वीक 2023 का आयोजन किया जा रहा है? तो स्टार्टअप इंडिया इनोवेशन वीक 2023 का आयोजन दोस्तों वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के द्वारा आयोजित करवाया जा रहा है, ठीक है, 10 से 16 जनवरी तक। और ये जो नेशनल स्टार्टअप डे है यह 16 जनवरी को मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, हाल ही में नासा द्वारा किस भारतीय मूल के वैज्ञानिक को चीफ टेक्नोलॉजिस्ट नियुक्त किया गया है? तो ए सी चारणिया या ए सी चरणिया को नासा द्वारा दोस्तों भारत क्या किया गया है? चीफ टेक्नोलॉजिस्ट नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि उल्पिन योजना का संबंध किससे है? भूमि अभिलेख के डिजिटलीकरण से इस योजना का संबंध है। ये भी अच्छा प्रश्न है दोस्तों कि सदाकत श्रेणी के तहत किसे सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2023 से पुरस्कृत किया गया है, ठीक है। तो दोस्तों उड़ीसा राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण और लुंगलेई फायर स्टेशन मिजोरम को सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2023 से दोस्तों सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी की थीम क्या है दोस्तों? वह है वोट जैसा कुछ नहीं, वोट जरूर डालेंगे हम। अगला प्रश्न है, सीओम पुल का उद्घाटन कहाँ किया गया? अरुणाचल प्रदेश में किया गया है। मुख्यमंत्री आवासीय भूमि अधिकार योजना की शुरुआत दोस्तों किस राज्य सरकार के द्वारा की गई है? तो मध्य प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा मुख्यमंत्री आवासीय भूमि अधिकार योजना की शुरुआत की गई है। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है, इमोइनु इरप्पा महोत्सव किस राज्य में शुरू किया गया है? तो मणिपुर में दोस्तों इमोइनु इरप्पा महोत्सव शुरू किया गया है। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय पतंग महोत्सव 2023 का आयोजन दोस्तों कहाँ किया गया है? तो अहमदाबाद में अंतर्राष्ट्रीय पतंग महोत्सव 2023 का दोस्तों आयोजन किया गया है।
अगला प्रश्न है, जैविक गुणवत्ता पर राष्ट्रीय शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? तो जैविक गुणवत्ता पर दोस्तों राष्ट्रीय शिखर सम्मेलन का आयोजन दोस्तों नई दिल्ली में किया गया है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और प्रहरी ऐप का संबंध दोस्तों किससे है? तो प्रहरी ऐप का जो संबंध है वो है सीमा सुरक्षा बल यानी कि बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है, ठीक है। और जो ऑपरेशन सर्द हुआ है ये भी बीएसएफ के द्वारा ही चलाया जाता है। तो ये थे दोस्तों आपके current affairs 2023 के National_International_Current Affairs का दोस्तों ये पार्ट फर्स्ट था। और आपके कनिष्ठ सहायक एग्जाम से पहले मैं इसका एक पार्ट और दूंगा आपको, सेकंड पार्ट। लेकिन आप लोगों से दोस्तों एक और चीज़ कहना चाहूँगा, जो National_International_Current Affairs के मैंने पिछले सात पार्ट्स आपको दिए ना, वो वीडियोज आप जरूर देख लें और उत्तराखंड के current affairs जरूर देख लें। हमारे चैनल पर आपको दोस्तों उत्तराखंड तो मैंने आपको कंप्लीट करवाई दी है, हिंदी भी लगभग लगभग दोस्तों मैंने आपको पूरी कंप्लीट करवाई दी है, तो आप उन वीडियोज़ को भी जरूर देखें क्योंकि आपके आगामी एग्जाम्स के लिए दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण आपकी वीडियोज हैं। अब दोस्तों आपके होमवर्क के लिए मैं दो क्वेश्चन आपसे पूछ रहा हूँ कि वैश्विक स्तर पर दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा ऑटो बाजार देश कौन सा बना है? पहला क्वेश्चन आपका ये है। दूसरा क्वेश्चन दोस्तों ये है, एक सौ आठवां जो आपका भारतीय विज्ञान कांग्रेस है, इसका आयोजन कहाँ किया गया? क्या एक सौ आठवें भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन दोस्तों कहाँ किया गया? ये आपका दूसरा क्वेश्चन है। और तीसरा दोस्तों आपका क्वेश्चन है, यूविन पोर्टल का संबंध किससे है? ठीक है, इन क्वेश्चन के आंसर दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। बाकी आज की इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ में वीडियो को जरूर शेयर करें। धन्यवाद।